सारे बाईये ने बाई मेरी रमरम मैं जगदीप शर्मा स्टेप अप जेसर यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूँ गाओं खेडी दमकन तहसील गोहाना और जिला सोनिपत आप गैस कर सकते हैं मैं कहां आया हूँ मैं आज आया हूँ स्वामी जस्मेर जी महराज के पास और जोकिक महामंदलेश्वर की उपाधी उनके पास है और सबसे आश्चरी जनक बात मेरे को एक लगी पहले तो मैं उनसे पूछूँगा कि कभीर दास जी और स्वामी विवेकान जी के उनके पास उनके साथ एक फोटो है उनका कम्बिनेशन फिर मैं राजनीतिक प्रशन उनसे पूछूँगा नमस्कार जी ठीक है बहुत अच्छे सर ये कम्बिनेशन क्या बनाया है सर आपने हमारे कभीर जी और स्वामी विवेकान जी भी साथ में ये कम्बिनेशन अगर सभी लोग बना लें तो हमारी समाजीक और अध्यात्मिक जो दो बहुत बड़ी सत्ता हैं दोनों सबकी सुधर जाएं और हमारा सारा सब ठीक हो जाएं कभीर जी के बहुत बड़े अध्यात्मिक गुरु हैं और समाज को सुधर अगर निये भुमिकान नमाई है निर्गुना कार इस वर क्यो पासक है जी और उसी परकार से ये जो आपका जो परसन है निर्गुनाउपासक और सरगुनाउपासक दोनों की बाते आती हैं ये बहुत गहरे ध्यात्मिक विशे हैं हम इनी से थोड़ा सा जहां हम लोग बैठे हैं हम इस बात को ले सकते हैं कि कबीर जी नहीं कहा है कि संत की जाती पे आप ना जाएं संत की ज्यान पर जाएं और कबीर जी ने इस बात का प्रमान भी दिया है और उन्होंने धर्म की को भी बीच में नहीं आने दिया है इंसान का धर्म सबसे आगे हो इसको कबीर जी लेकर चले है कि जाते ना पुछे संत की और पुछ लिजी ए ग्यान और मोलकरो तलवार का पड़ी रहने दो म्यान कितनी सुन्दर बात है तो कबीर जी ऐसी सक्सियत है इस धर्हा पर हुई है आज तक इनके इलाबा कोई भी संत कोई भी पंथ कोई भी धर्म और जाती पर बोलकर कही देश की सीमा में कोई ना कोई रुका है लेकिन कबीर जी ऐसी सक्सियत है जो सभी धर्म और जातीयों को तोड़ते भी आल वल्ड की शांती के लिए बोलते रहें जिनके विचारों पर आज भी यवन्यों अगर टिका है तो उस कबीर जी के विचारों पर टिका है इनके लाबा कोई संत धर्म और पंथ ऐसा नहीं है जो कही ना कहीं बाउंडिशन के उपर ना हो और मैं भी इनी विचारों पर हूँ मैं किसी कीमत पर भी कहीं पर बंदना नहीं चाहता हूँ सबी जातियों को सबी धर्मों को सब को लेकर हम लोग चलते हैं इनसानियत का धर्म सबसे बड़ा है और उसी को साथ में लेकर आपने विवेका नंजी की मेरी फोटो देखी होगी सवामी विवेका नंजी के दवारास्तापित विश्वा धर्म संसद जिसका अंतरास्टे कर ले सिगागों में है वहाँ से मुझे दोजार च्छे में महामड लेश्वर के पच्छे निवाचा कया था ये महामड लेश्वर क्या उपादी होती है हमारे धर्मिक जो कारिये हैं उसके अंदर सभी बातों को पूर्ण करने के लिए जो सक्षम हो जाता है कहीं पर भी कोई ना कोई जाती के नाम पर रुकता है ना धर्म के नाम पर रुकता है ना उस निच्च के नाम पर रुकता है उसको ये पद दिया जाता है कि आप सही मंडलों के पूरे मंडल के उपर आप पूरा काम करेंगे तो आपको महा मंडलेश्वर हम कह रहे हैं आप किसी मंडल में बंदते नहीं जैसे कहते हैं कि ये इतना मंडल है भूमंडल है तो पूरे भूमंडल की बात आ जाती है अध्यात्म स्तर पर आप अध्यात्म का और राजनेती का संबंद समझ में आ जाना चाहिए और इस बात को संबंद समझ में आया था तबी तो सत्यूग था ये राजनेती और धरम का संबंद था तबी तो तरेता युग था राजनेती और धरम का संबंद आधा संबंद में आ रहा था तबी तो द्वापर युग था अब बिल्कुल भी संबंद में नहीं आ रहा इसलिए कल युग हो रहा है और हम लोगों को यही समझ में समझ में दिलाना है और सही में हमारे यहीं पर माता सीता के पिता राजा जनक थे उनका नाम जिब लिया जाता है वो तो राजा थे तो उनका धरम और राजनिती का इतना गहरा तालमेल था कि उनके नाम के आगे जनक विधही तक लगा दिया गया यानि कि इस दे को भी वो अपना नहीं मानते थे वो राजा थे पूरी तरह से इस धरापर आज तक केवल एक मुनी सुखदेव मुनी जो गरब योगे सोर हुए है और उनके गुरू कौन थे वो सबी संत महात्माँ के पास गए आए खुप चकर लगाए वेद व्यास जी ने कहा कि कोई गुरू नहीं मिला उसने कहा कि मेरी ब्राबर का कोई गुरू है ही नहीं मैं किसको गुरू बनाओ तब वो ने कहा कि धर्म और राजनिती का मेल बनाने वाला एक सक्सिस दुनिया में है और सबसे बड़ा गुरू वो है राजा जनक उसका नाम है उसने कहा कवाल की बात है वो राजा भी है सुक भोगता है परिवार है और मैं उसको गुरू बनाओंगा तो वेद व्यास जो हमारे वेदों के रचियता उन्होंने कहा कि तो एक बड़ जाकर तो देख उसका सबसे बड़ा गुन है वो धर्म और राजनिती का मेल बनाके चलता है तो एक बड़ जाकर तो देख और वो उसका गुरू बना था, ये विश्व, विश्व की एतिहासी घटना है, परमानिक तोर पर बता रहा हूँ, और जिस दन धर्म और राजनिती का मेल हो जाएगा, सचा मेल हो जाएगा, और समझ में आ जाएगा, तब ही तो सब ठीक होगा, आप मीडिया वाले लोग भी तो बाद में यही कहते हैं, जब कोई घटना घटती है, कि आपका धर्म कहां चला गया था, आपका इमान कहां चला गया था, आपका इंसानियत कहां मर गई था, ये सब चीज़े तो हमारे धर्म के अंदर हैं, केवल राजनिती के अंदर नहीं है, तो राजनिती के अंदर धर्मिक लोग हूं कितनी सुन्दर बात है। सचे लोग हूँ, इमानधार लोग हूँ प्रेमी लोग हूँ, आत्मिक लोग हूँ, यह कहाँ से निकलेंगे। यह तो धर्म के स्aben के स्कूल से ही निकलेंगे। इसलिए धर्म और राजनिती का मेल आप और हम को समझना होगा और वो समझ में जिस दिन आ जायेगा तो समाज के अंदर सब कुछ औरी कोई बात होजाएगी इ causal के लिए मैं चाहता हूं कि इस राजनिती के अंदर धर्मिक लोगह हूं आत्मिक लोग हो अच्छे लोग हो सच्छे लोग हो और अभी मैं जिस पार्टी में हूँ बात मैं कुछ पूछ भी सकते हैं यहीं बात आएगी उस पार्टी को बनाने वाले उसकी नीम रखने वाले वो पार्टी चोधरी देविलाल जी के विचारों पर निर्मत हुई है जनायक जन्ता पार्टी और चोधरी देविलाल जी एक संत रूप में हमारे बीच में थे वो संत थे जो सब के लिए सोचता है, सब के लिए जीवन लगाता है, सब को अपना मानता है और की पीड़ा को अपनी पीड़ा समझता है वही तो संत होता है और चौधरी देवलाल जी हमारे बीच में एक संत रूप में थे तो वो एक एक धार्मिक वेक्ति कह सकते हैं उसको धर्मात्मा वेक्ति कह सकते हैं उसको आत्मा बड़ा वेक्ति कह सकते हैं महापुर्श कह सकते हैं तो वही ही भला होता है इसलिए मैं चाहता हूं कि धर्म औरानिती का मेल हो एक वाक्य याद आ गया मुझे कबीर जी पर उन्होंने एक बात कही थी कि अगर कोई पत्थर को पूजे इश मिले मैं पूजू पहाड एक वो कॉंबिनेशन और एक यह सफ्टिक की माला रुद्राक्ष की मा यह एक मुखिर उद्राक्ष आप पहने यह कहां का सईयोग है मतलब वो मानते नहीं वो सब मानते थे अच्छे किसने कानी मानते थे यह बहुत बड़ी बरांती रह जाती है तुरूटी रह जाती है अबी मैं दुसरे कक्स में बैठा हूं दुसरे में हम बैठे होते जो यह ठीक है उनोंने यह भी ज्यान दिया कि अदली आरती अदल बठाओं युगों-युगों का लेखा लाओं जादिन नाथे पिंड पराना पानी पवन जमी असमाना कच्छ मच कूरम नहीं काया यह चंद सुरजने दीप बनाया यह सेश महेश गनेशन बर्मा नार्द सार ना विश्करमा शिद चोराशी ना तेती सो नो अवतार नहीं चोबी सो पांच ततव नहीं गुणती ना और नाद बिंद नहीं गटशी ना चित्र गुप्त ना कृत्रम बाजी और ध्रम राहे ना पंडत काजी दूँदूखार अनन्त युग बीते ऐसा भी समय था कबीर जी का सबस्ट मत ये था कि सबका अपना अपना स्थान है कि बगर आत्मियता के बगर अध्यात्मिक ताके बगर सतता के आप चाहे पहाड को भी पूजने जाएं आप पत्थर पे पानी डालो तो कोई भी रजल्ट नहीं आएगा इसलिए हमारा कर्म होना चाहिए सतत बातें अंधिर हैं इसलिए वो उस बात को मरहंबर ले जाकर छोड़ते रहें कबीर जी इसलिए कबीर जी की बात उची है तो अच्छा कबीर जी का एक शलोक है बिना नयन पावी नहीं बिना नयन की बात सेमे सद्गुरू के चरण सो पावे साक्षात इसका अर्थ जो हमा आरे आज के गूरू है वो अरलग अर्थ निकालते हैं पुराने टाइम के जो गूरू है वो अलग अर्थ निकालते हैं चलो हम इस बात पर नहीं जाते हैं हम आते हैं थोड़ा सा पॉलिटिकल की लंबा विशेव जी चोटा सा रह गया बिल्कुल इसी को यह सौल करूंगा और उने का कि पावे सद्गूर शेव, सद्गूर के सण जो शेव करते हैं, उनका आर्थ ये है, जब वो यूं कहते हैं, शिर साटे की भगती है, और कच्छू नहीं बात, और शिर के साटे पाईए, आवगत अलगनात, शीष तुम्हारा जाएगा, कर सद्गूर को दान, ये शिर साटे की भगती है, तुम्हारा शिर साटे की बाजी लगी है, उसका आर्थ ये नहीं है, उसका आर्थ है कि समर्पन भाव, आपने का ने, गुरू के, तो वहां कबीर जी कह रहे हैं, करोडों अस्वय मेग यग से, ना हो साहिव का दिदार परमातमा का, लेकिन आधिन अधिनी, बंदगी और शेवा से च्छन में उतर ही पार, वो वहीं का था, यानिके गुरू के पर ये नहीं के बई, अब ये गुरू बैठ गया है, आप उसके पर धोते रहो, उसकी सेवा ये नहीं है, कबीर जी कह रहे हैं, करोडों बिल्कुल खतम, पाखंड को खतम किया वो कहते हैं, करोडों असवे मेग यक से ना हो साहिब का परमात्मा का दिदार, लेकिन आधिनी, बंदगी और सेवा, तीनों चीज राणिती में चलती हैं, च्छन में उतरे पार, कबीर जी कह रहे हैं, ये तीनों चीज ने भाववे सबसे बड़ा व्यक्ति है, आधिनी कर आप परनाम करो, आप सेवा करो, कल मोदी जी ने भी पाउंद हुए हैं, जो महां के सेवादार थे, हाँ उसकी मैं बढ़ाई करता हूं, बिल्कुल ठीक है, अच्छी बात है, यही तो है कि समरपन भाव, कि सीज तुम्हारा जाएगा करशत गुर को दान, वही तो है, शिर राजनिती में, लोग कहते हैं सेवा करेंगे, वो करेंगे, मतलब आप किस अधार पर राजनिती में आ रहे हांगे, मेरा जो प्रोफेशन है, वो राजनिती से भी पहले मेरा प्रोफेशन है, शेवा करना, राजनिती शब्द में राज के लिए नीती है, जनता कहां चली ज नहीं जनता है न हमारे साथ हमारी पार्टी का नाम देखे ना आप में 실패र कीला पर लिखा है जननायक जनता पार्टी यानी के जनता की पार्टी लकुल कलेयर सार लिखा you know और जनता पार्टी और ये त्यारी तो मैं भी कर रहर। लेकिन पार्टी को भी लडाए है हाँ यानिके पार्टी का जो भी उम्मिदवार हो बिलकूर साफ़ खुली बात है हाँ है हाँ जी हाँ आ तो दुशन जी से आपकी बात हुई है लोग सबाग को, लेके ये बाते ना होना अंदर खते इस बात को मैं बढ़ा ऐसे नहीं कुछ भी कहा जा सकता क्या कौन आप बिस्क्तर नहीं कर रहे है वह पार्टी की मरजी चलती है, आप नहीं चाहते हैं अपने मुझे क्या आप चा बखि मेरी तियारी पूरी है, मेरी इतनी तियारी है, कब एलक्शन हो जाएं, और बीजेपी का कोई भी उमिद्वार बड़ा सा बड़ा त्यार हो कर आजए बिल्कूल, मैं उसको यह राने जा रहा हूँ, किस मुद् trafficking कोई भी हैं, बीजे पी का जीतने का मुद्दा है कौन सा अभी जीन में फचास sust अजार रोट मीली हैं संग्यो तो अजैन्योत सारी दुनिया को पता है जनता को हो गए थे सबका काम हो रहा था दोसंजी कह रहे थे वरस्टा चार को रोको बाकी बीजेपी के सारे नेता कह रहे थे दुसंद को रोको दोसंजी कह रहे थे जिनके गड़े घड़े भरके और इस इस बुरे हाल को रोको जी और कॉंग्रस के सारे नेता कह रहे थे दुसंद को हो गयी थी जैसे बाढ जब आ जाती है और उस बाढ़ के अंदर सबी एक ही पेड़ पर आ जाते हैं चाए बिच्चु हो लोग उसके बाद और भी बड़ रहे हैं तो सब इस तरह से वह आपके सामने हुआ आप अपने दिग्विजे जी को आशिरवाद दिया है, वहां पे करेकरम हुआ था, दिग्विजे जी को रक्षा सुत्र भी बांदा, ओम येन बद्दोबली, राजादान, विंद्र, वहाबले, तेन तवाम प्रतिवद्धनामी रक्षा, वो कहां फिका रहा है, इतना बलवान हो किसी नेशनल पार्टी का नेशनल लीडर, अपनी जमानत बचाने के जद्दो जाद करता दिखे, वो हर होती है, और कोई परदेश का विपक्स का नेता तक भी, जमानत बचाने, जमानत तो जबत होई गई, लेकिन उसमें भी संतोष जनक तरीके से वो जमानत जबत नहीं ह और ही हार तो वो होती है, और दूसरी बात, जीतने के लिए सरकार टोटली सारे हत करने अपना दे, आखर में गिंती में लटी चार तक भी कर दे, लोगों को नजदीक भी ना आने दे, ये बहुत सारी बातें हुई हैं, देखे, एक 38,000 वोट पिछली बार सड़े 31,000 मिली काभीले तारीफ है, लेकिन 13,000 वोटों से पिछे, ये भी तो एक सोचने बड़ा विश्य है, ये सोचने वाला नहीं है, जी, अब आगे जो इलेक्शन होगा, बड़ा सोच समझ की इलेक्शन होगा, किस तरह से आप उसको फिस कर पाएंगे, हम लोग जिस दन से पार्टी क को देख के आगे बड़ा जा रहा है, लोग किस कदर परिशान हैं भारतिय जनता पार्टी की सरकार से, इन से बातों को ध्यानम रख कर आगे बड़ा जा रहा है, और बहुत अच्छे से जन्नायक जनता पार्टी चुनाओ लड़ने जा रहे हैं, अगर जनता परिशान होती गाहने यह फो लोग सांगर ही को बोट ने वाले हैं हैं और वह लोग फिर भी चेपी को बोट डे रहे हैं जो कटर मняंसे कांग्रिस के जंडे उनके घरों पे लहरा रहे हैं ये बात मैं तो मान लूँगा नहीं ये तो मान लूँगा अब जेजेपी में लोग आ रहे हैं ये तो मैं मान लूँगा कि जेजेपी में लोग आ रहे हैं ये तो मैं मान लूँगा कुछ कटर जेजेपी के समर्थक पूरा कॉंगरेस के जंडे लिए वो बात मैंने आपकी मान ली वो क्या है एक सडीयं तर चला गया था बाद में बीच में भी चला गया था जब हवा भावत उंचे चले की जेज़ेपी की वह लोग जेज़ेपी के नहीं थे वो लोग थे ही ने जन्नाक जन्ता पार्टी के वो दिखाने के लिए किया गया था कि हम हैं तो जेजेपी के लेकिन हम जंडे लगा रहे हैं कॉंगरेस के ये पूरी तरह से साफ हो चुका है हमारा तो एक एक वेक्ति इतने दिल से जुड़ा है परिवार की तरह जुड़ा है और कोई भी दिल भी जीता है तो इसलिए वो लोग हमारे नहीं है वो तो एक सडियन तर बना गया था जब आखर में यहां तक भी किया गया कि वे जो कॉंगरेसी लोग हैं या इनलोग के लोग हैं उन्होंने मीडिया को बुलाने से पांच मिन्ट पहले दुशन जी का जन्नाक जन्ता पर वो बोर्ड लगा दिया उनको बुला के उतार दिया हम इसको उतार रहे हैं ऐसी भी जिस दिन वो ब्यान आया था कुछ इस तर की बाते चलाई थी तो वो हमारे लोग नहीं है पार्टी के लोग नहीं थे लोगसभाय सोनिपत का चुनाव आप इस मुद्डे पे क्या कहके लोगों से वोट मंगए के जिए क्या रणनीती आपकी रहेगी रणनीती नहीं बनाई जाती रननिती तो वो लोग बनाते हैं जिने को हार क्या डर होता है और कहीना कहीं वह आगे पीछे निकलते हैं हम बिलकुल साफ सुत्री निती लेकर लोगों के बीच में जा रहे हैं यहां से बाजपा का जो संसद है वो किसी गाओं ने दुबारा देखा ही नहीं इसे बड़ा मुद्दा क्या होगा इसे बड़ी बद की सिम्थी और क्या हो सकती है एक ही मुद्दा भाउत है और तो बातें बहुत ज्यादा है लेकिन मैं तो इसे मुद्दे की बड़ी बात कर रहा हूं इसलिए लोग नहीं चाहते कि S.A.M.P. बन कर जाए लोगों के बीच में हो लोगों के बीच में रहे लोगों की जन्हें भाउना के नरूप हो वो कारिये करे और वो उनके साथ रहे हम लोग साथ रहने वाले हैं बीच में रहने वाले है कितनी सीटे आ जाएंगे अती शुक्ति लंकार को प्रयोग ना करते वे पर कितनी सीटे आ जाएंगी दस में से हम लोग दस सीटें पर चुनाव लड़ने जा रहे हैं और हम लगवग आठ सीटें जीतने जा रहे हैं बाकी दो किनको दे रहे हैं आप दो सीटें जिसका भागो ले जाएं को कांगरस भी है बीजेपी भी है ऐसा ही होने जा रहा है कितने संटर चुखर सेzę उपर हम लोग लेंगे अबैसे बात को मैं इतनी आत्मिता से रहा हूं और यह लोग army 7 यह बहुत त्यार है जीन्ध के बाद और वी गुछा है आपने देखा जिन चुनाएं के बाद मुख्ख मंत्री का वेबार आपने देखा दो वीडियो सामने आई हैं कमाल की बात हद कर दी है परदेश के मुख्ख मंत्री ने ये सारी बाते उठने वाली है एक बुजरिक आदमी को सरप पगड़ी है और बहुत बुजरिक आदमी है और ये फिर बियान देता नहीं नहीं तो ऐसे ऐसे कह रहा था उसको कह रहा है कि मैंनी साइन करता और उसने कहा कि मैं साइन नहीं करता बोला दे दो वई ऐसे हाथ भी चल रहा है मुख्ख मंत्री का पहले एक बुजरग आदमी को मुख्य मंतरी ने परदेश के मुख्य मंतरी मनहोर लाल खटर ने उसको धंका गए उसकी अप्लिकेशन वापस फैंक दी यह कहां का लोक्तंतर है और उसके पांच मिन्ट के बाद एक बुजरग बुड़ा और बुड़ी आगे खड़े थे उनको तो सरयाम कर रहा दोबारा आगे तो अंदर धकेल दूँगा पुलिस में पकड़ा दूँगा यह तानासाई नी तो क्या है मनोर लाल खटर की मनोर ला वीडियो की पीछे की सत्यता कितनी है कमाल हुसामने की बात पबलिक की बात यह सब यह बेकार की बाते होती है इन लोग कहते हैं नहीं चेक करेंगे देखेंगे जिए वीडियो में दी खराबी मैं बोल रहा हूं बताओ मैं जो बोल रहा हूं तो बोल रहा हूं मैं नहीं मि बहुत विचारनी है बहुत प्रियतन करने का ये समय है और इस समय को दोबारा से सी कोई घटना पर्देश में ना घटे जैसे मुक्र मंतरी जिनने उस बुझर को उसकी वह अप्लिकेशन फैक के मारी है दो बुझर को करा मैं अंदर जेल में करा दूँगा या ऐसे लोगों को इस हरियना पर्देश से उखाड कर फैकने का ये समय है और वो समय आपका आगे बढ़ रहा है और युवाओं के पर एक बहुत बड़ी जम्मेदारी आ चुकी है चारों तरफ एक बात फैल गई और असली बात है कि परते एक ब्रादरी का युवा दूसंत के साथ है ये बा बड़ा बड़ाव करना है पर्देश की बात तो मैं क्या करूं जब जब भी बड़ाव आया है तो सभी देशों में करांती युवाओं के दवारा आई है और युवाओं का जोस प्यार परे महुंसला जन्नाएक जन्ता पार्टी का बहुत बड़ा हतियार है दूसं चुट जितें और आगे बढ़ें आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद जी तो यह हमारे स्वामी जस्मेश जी का बिबाक राए मतलब टेंशन नहीं बड़े रिलेक्स सभाव से बड़े अराम से उनका जो जवाब रहता है बड़ा काभीले तारीफ है इतने तीके प् हमारे स्वामी